दोस्तों, बात करते हैं आज फिर से एक बार जेक पॉल के बारे में। आ, कुछ दिनों पहले उनकी अब तक की सबसे बड़ी विक्ट्री थी अगेंस्ट टेरॉन वुडली। हराना बेन एस्करन को एक अलग बात थी, हराना वुडली को वाया पॉइंट्स एक अलग बात थी, लेकिन नॉकआउट करना रीमैच में वुडली को एक बहुत ही बड़ी उनकी अचीवमेंट है। एंड अगर आप अभी भी ये सोच के चल रहे हैं कि ये सिर्फ एक खेल है, शो ऑफ है, जेक पॉल ने पैसे खिलाए हैं वुडली को हारने के, प्लीज़ दोस्तों, now we should get serious. यहाँ पे हम बात कर रहे हैं एक ऐसे एक ऐसे एथलीट के बारे में जो कि लगातार साल में तीन चार बार फाइट कर रहा है और नॉकआउट कर रहा है, चाहे वो फॉर्मर UFC चैम्पियन ही क्यों ना हो। uh, उन्होंने एक बहुत ही सीरियस ऑफर दिया है जॉर्ज मास्विडाल को। हालांकि उन्होंने किया था कॉल आउट कि I am ready for everyone जो भी है अभी भी इन UFC, चाहे वो नेट डियाज हो, चाहे वो उस्मान हो, चाहे वो कॉनर हो, बट फ्रैंकली ये सब पॉसिबल बहुत कम है। बट उन्होंने एक साफ ऑफ़र किया है जॉर्ज मास्विडाल को। उन्होंने कहा कि he is offering five million dollars. Masvidal, I got you an offer for you right now, five million guarantee plus percentage of pay pay per views, so that's the most you would have ever made as a fighter ever. So now you can't say I either fight the best और फाइट फॉर मनी। सो जब ये फाइट फाइट से कुछ दिनों पहले एक आया था ट्वीट की मैं सिर्फ फाइट uh, करता हूँ बेस्ट फाइटर से, ऐसा कहा था जॉर्ज मास्विडाल ने, या फिर आई फाइट फॉर मनी, और तुम्हारे पास दोनों ही चीज़ें नहीं हैं, ना ही तुम बेस्ट फाइटर हो, ना ही तुम्हारे पास पैसा है। सो जेक पॉल ने उनको फाइव मिलियन डॉलर ऑफर किए हैं, गारंटीड पर्स पर्स। उसके अलावा जो होगा revenue by selling pay per views, उसका कुछ शेयर्स उन्हें मिलेगा, which is a big deal. जहाँ तक मुझे अब तक लगता है जो बिगेस्ट पर्स रहा होगा जॉर्ज मास्विडाल का, वो या तो होगा अगेंस्ट नेट डियाज फाइट या फिर against second fight against Kamaru Usman, maybe one million, one point five million, बहुत अगर आप पुश करें तो शायद दो मिलियन एट मैक्स, बट उसके बहुत कम चांसेस हैं। और यहाँ पे उन्हें ऑफर कर रहे हैं जे जेक पॉल लगभग पाँच million dollars guaranteed plus revenue का शेयर, जो कि एटलीस्ट दोस्तों मेरे हिसाब से कुछ मिलियन और जोड़ देगा। नो डाउट ये अब तक के लिए फॉर जॉर्ज मास्विडाल ये बिगेस्ट ऑफर है। बट जब रिस्पॉन्ड किया इसके ऊपर तो वो कहते हैं the UFC is not gonna let me go for chump change, make that two twenty guaranteed plus pay per view, and I am sure the UFC will be okay with it as long as I break them off their free fee, and then I will gladly break your face. तो वो कह रहे हैं कि UFC मुझे अलाउ नहीं करेगी इस चंद रुपयों के लिए, बजाय पाँच मिलियन डॉलर गारंटीड पर्स, उसको बीस करो और plus share of pay per view revenue, तब UFC अलाउ कर सकती है इस फाइट के लिए। नाउ ये जो बात चल रही है ये इसलिए हो रही है कि कुछ साल पहले UFC के एक फाइटर ने एक बॉक्सिंग एक बॉक्सर से फाइट की थी और वो थे कॉनर मैकग्रेगर। और उस फाइट के लिए जो कि एक वन टाइम हिस्टोरिक फाइट थी, एक यूनिक फाइट थी, उस फाइट को को प्रमोट किया था UFC ने, यानी कि जो रेवेन्यू आया उस उस फाइट से उसका एक हिस्सेदार बनी थी UFC। तो शो टाइम जो कि ऑब्वियसली जो उसको कर रही थी मे मेवेदर, कॉनर मैकग्रेगर, सबने पैसा कमाया, बट एक बहुत बड़ा चंक कमाया था UFC ने भी, और इसीलिए UFC उस, उस फाइट में इन्वॉल्व थी और इसीलिए UFC ने अलाउ किया था कॉनर को फाइट करने के लिए अगेंस्ट फ्लॉयड मेवेदर। और ऐसा ही कुछ यहाँ पे you know इशारा कर रहे हैं होरे मास्विडाल, जॉर्ज मास्विडाल, कि अगर तुम बोलो 20 मिलियन डॉलर तो शायद कुछ हो सकता है, 5 मिलियन के लिए UFC कभी मुझे हाँ नहीं करेगी। नाउ ये बात साफ है कि एक तरीके से वो सही भी कह रहे हैं। I am not sure कितनी फाइट बाकी हैं Masvidal के कॉन्ट्रैक्ट में फॉर UFC, और जब तक कोई एक बहुत बड़ी फाइट नहीं होती UFC नहीं अलाउ करेगी और UFC खुद भी नहीं इन्वॉल्व होगी। जो जो लास्ट उनका जो एक्सपीरियंस था UFC का, जब उन्होंने अलाउ किया था कॉनर को टू फाइट अगेंस्ट मेवेदर, बहुत मुश्किल था वो। और उसके वो हमें बाद में पता चला जब ये फाइट हो गई थी, जब बताया UFC प्रेसिडेंट ने कि बहुत सारी अड़चनें आई थी इस तरीके के इवेंट को आ, के, के लिए हाँ करने के बाद काम करने के लिए लीगल इश्यूज़, अदर इश्यूज़, आपके पास जो अदर कंपनी है जो कर रही है प्रमोट, उनके अलग रूल्स हैं, आपके अलग रूल्स हैं, तो इट्स नॉट ईजी. और जब तक एक बहुत बड़ा शेयर नहीं कमा, जब तक बहुत ज़्यादा पैसा नहीं होता इन्वॉल्व UFC के लिए, UFC अलाउ नहीं करेगी। तो यहाँ पे सही बात कर रहे हैं Masvidal. नाउ जो एक और बड़ा नाम है जो कि जिसके बारे में हम बात कर रहे थे पहले भी, वो थे ऑब्वियसली नेट डियाज। उनके पास से एक फ़ाइट बाकी है उनके कॉन्ट्रैक्ट में, और जो फ़ाइट ऑफ़र की गई थी उनको वो थी हमज़ा चिमाएव, और उसके लिए उन्होंने मना कर दिया था। सो, वहाँ पे ज़्यादा चांस है कि वहाँ पे एक फ़ाइट और करके नेट डियाज जल्दी आ सकते हैं फ़ाइट करने के लिए बजाय Masvidal. ऑब्वियसली नेट डियाज के पास अभी भी एक फ़ाइट बुक होना बाकी है। कब वो फ़ाइट बुक होगी, कब वो फ़ाइट एक्चुअल में होगी और कब वो फ्री एजेंट बनेंगे, बहुत सारी चीज़ें उसमें दे, देखने लायक हैं। बट यस दोस्तों, जो UFC के अलावा जो मनी फाइट्स हैं वो डेफिनेटली जेक पॉल के अंडर लोगों को मिल रही हैं। वुडली you know जो न्यूज़ में आ रहा है कि उन्होंने लगभग 10 से 12 मिलियन डॉलर रुपए कमाए हैं, मिलियन डॉलर कमाए हैं दो फाइट्स में अगेंस्ट जेक पॉल, और यहाँ पे एक बहुत ही सही ऑफ़र किया है जेक ने Masvidal को, बट थिंग इज़ कि UFC अलाउ कब करेगी, कैसे करेगी, बहुत मुश्किल है। बढ़िया दोस्तों, अगर अगर हम इस साल को अगर हम एक बहुत बड़ा ही एक लेंस से देखें तो जो जेक पॉल ने चीज़ें की हैं इस साल, फ्रैंकली कि किसी ने भी नहीं सोचा होगा कि ऐसा भी हो सकता है कि एक अननोन नेम, एक यूट्यूबर ऐसे ऐसी चीज़ें करेगा और <laughs> एक तरीके से इनवाइट करेगा UFC फाइटर्स को उनसे फाइट करने के लिए। I mean this is crazy, this is really really crazy. But yes, definitely जो फ़ैन फॉलोइंग है जेक पॉल की, मे बी जो जो हार्ड कोर फ़ैन है MMA के या बॉक्सिंग के वो शायद नहीं जानते जेक पॉल को, बट जो बच्चे हैं छोटे छोटे वो ज़रूर जानते हैं जेक पॉल को because of his YouTube, and that's why वो जो पॉपुलेशन है वो उनको अभी भी सपोर्ट कर रही है, वो जो उनके फ़ैन फॉलोइंग है उनको अभी भी सपोर्ट कर रही है, और इसीलिए जो नंबर्स हैं उनके अब तक I am not sure, कुछ लोग कह रहे थे कि for the fight against Woodley जो उनका टोटल वो था बाइस था वो था लगभग हाफ मिलियन बाइस हुए थे, जो कि बहुत ही अच्छी बात है, राइट। अगर आप बॉक्सर नहीं हैं प्रॉपर, अगर आप नहीं हैं MMA फाइटर और फिर भी आप 500 लाइक लगभग हाफ मिलियन पे पर व्यू बाइस करना, it's a big deal, obviously it's big deal. हमारे बहुत सारे चैम्प है UFC में जो कि ये नंबर नहीं क्रॉस कर पाते और जेक पॉल वो नंबर क्रॉस कर रहे हैं, so that's a definitely big deal. दोस्तों anyway this is really really crazy offer for Masvidal, not sure क्या होगा, बट येस I think अगले साल हम और ज़्यादा फाइट्स देखेंगे, जो UFC फाइटर्स हैं वो और शायद ट्राई करेंगे इस इस जेक पॉल के पैसे को पकड़ने के लिए। दोस्तों एनीवे मिलते हैं next time, thank you so much.